Hello guys, my name is Shibu Mishra, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jee advanced 2022 के बारे में। एंड ये जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है एंड काफ़ी डिटेल वीडियो है अबाउट jee advanced 2022, क्योंकि यहाँ पे हम jee advanced से रिलेटेड सारे एस्पेक्ट्स को अच्छे से कवर करेंगे। jee advanced से रिलेटेड जितनी भी डिटेल है सारे डिटेल्स को हम सब अच्छे से यहाँ पे समझेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। एंड अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। एंड हमारे चैनल पे एंट्रेंस एग्जाम कॉलेज से रिलेटेड काफ़ी डिटेल वीडियो आते रहती है, तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले हम सब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स का कि आपका jee advanced 2022 होने वाला है उसके क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। मीन्स आपका जो jee advanced है कब आपका एग्जाम होगा, कब आपका रजिस्ट्रेशन होगा, क्या लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन का, पहले हम सब उस पर बात कर लेते हैं। अब हम सब बात कर लेते हैं IITs के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, अगर आप jee advanced clear कीजिएगा then उसके बाद आपका IITs में एडमिशन हो जाता है। IITs के फुल फॉर्म का बात करें तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। यहाँ पे आपके टोटल इंडिया में 23 IITs हैं। उसके ऊपर मैं आपको बता दे रहा हूँ कि कौन कौन से IITs हैं एंड कहाँ कहाँ आपका एडमिशन हो सकता है jee advanced के थ्रू। तो यहाँ पे मैं आपको जोन वाइज बताने वाला हूँ कि इंडिया के किस जोन में कौन कौन से IITs आते हैं, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि इससे आपको ये भी पता चलेगा कि कौन कौन से IITs हैं इंडिया में एंड किस जोन में वो आते हैं। बात करें ईस्ट जोन में तो आपका आईआईटी भुवनेश्वर है, आईआईटी खड़गपुर है, आईआईटी धनबाद है एंड आईआईटी भिलाई है। बात करें सेंट्रल जोन में आपका तो आईआईटी कानपुर है, आईआईटी वाराणसी है, आईआईटी इंदौर है। बात करें नॉर्थ सेंट्रल जोन का तो आईआईटी दिल्ली है, आईआईटी जम्मू एंड आईआईटी जोधपुर है। उसके बाद बात कर लेते हैं नॉर्थ ईस्ट जोन का तो आपका IIT Guwahati and IIT Patna आता है। बात करें नॉर्थ जोन में आपके कौन कौन से IITs आते हैं तो आईआईटी रुड़की है, आईआईटी मंडी एंड आईआईटी रोपड़। इसके बाद हम सब बात कर लेते हैं साउथ जोन में तो आपका आईआईटी मद्रास है, आईआईटी हैदराबाद है, आईआईटी पलक्कड़ है एंड आईआईटी तिरुपति है। इसके अलावा वेस्ट जोन में आपका आईआईटी बॉम्बे है, आईआईटी धारवाड़ है, आईआईटी गांधीनगर है एंड लास्ट आपका आईआईटी गोवा है। तो ये आपके टोटल 23 IITs थे इंडिया में। जब आप jee advanced clear कीजिएगा then आपका इन्हीं IITs में एडमिशन हो सकता है। तो अब हम सब बात कर लेते हैं एकेडमिक प्रोग्राम का। मीन्स जब आप jee advanced clear कीजिएगा then आप, आप IITs में एडमिशन लेंगे, चाहे कोई भी अदर इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन लेंगे, then वहाँ पे आप कौन कौन से प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हैं उस पर हम सब बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं जो कि 4 ईयर का कोर्स रहता है आपका। इसके अलावा B S bachelor of science, इसके अलावा बी आर्क में डुअल डिग्री बीटेक, इसके अलावा इंटीग्रेटेड एमटेक और इंटीग्रेटेड एमएससी। ये आपके कुछ कोर्सेस हैं। यहाँ पे आपको ड्यूरेशन भी दिख रहा होगा स्क्रीन पे, आपको चाहे तो दे सकते हैं। ये ऐसे प्रोग्राम है जिसमें आप एडमिशन ले सकते हैं जिस भी आप इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले jee advanced के थ्रू। अब हम सब बात कर लेते हैं रिजर्वेशन ऑफ सीट्स का कि जब आप jee advanced का एग्जाम देते हो then उसमें क्या होता है कि कुछ सीट्स कैटेगरी वाइज रिजर्व रहती हैं बच्चों के लिए। उस पर हम सब बात कर लेते हैं कि किस कैटेगरी के लिए कितनी सीट्स रिजर्व की गई हैं। बात करें आपका जनरल कैटेगरी के लिए तो general category belonging to economically weaker section 10% seats reserve in every course. Means जो जनरल ईडब्ल्यूएस में आते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में जो जनरल के बच्चे आते हैं उनके लिए 10% सीट्स रिजर्व रहती हैं जितने भी कोर्सेज रहते हैं। इसके अलावा OBC में बात करें तो आपका 27% सीट्स रिजर्व रहता है एवरी कोर्स में। इसके अलावा एससी कास्ट वालों के लिए मीन्स शेड्यूल कास्ट वालों के लिए 15% सीट्स रिजर्व रहता है। एंड इसके अलावा बात करें लास्ट जॉब का एसटी शेड्यूल ट्राइब्स, उसमें 7.5% सीट रिजर्व रहता है एवरी कोर्स में। इसके अलावा हम सब बात कर लेते हैं other institute admitting using JEE advance rank. Means आपके कौन कौन से इंस्टीट्यूट है IITs के अलावा जिसमें आप jee advanced के रैंक के बेसिस पे आप एडमिशन ले सकते हो। क्योंकि बच्चों को लगता है कि jee advanced के रैंक के बेसिस पे बस उनको IITs ही मिलती है, ऐसा नहीं है। और भी अदर इंस्टीट्यूट्स हैं, और भी काफ़ी ऐसे प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स हैं जबकि jee advanced के रैंक के बेसिस पे मिलते हैं, उस पर हम सब बात कर लेते हैं। तो जो हमारा पहला इंस्टीट्यूट है वो है IISER, Indian Institute of Science Education and Research. ये कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि रिसर्च फील्ड में ज़्यादा आगे हैं। यहाँ पे बहुत सारे इसके ब्रांचेज है, भोपाल में है, कोलकाता में है, मोहाली, पुणे, तिरुवनंतपुरम, जिसमें आप एडमिशन ले सकते हो। इसके अलावा IIST, Indian Institute of Space Science and Technology, Thiruvananthapuram, इसमें भी आप एडमिशन ले सकते हो jee advanced के रैंक के बेसिस पे। इसके अलावा Rajiv Gandhi Institute of Petroleum Technology, RGIPT, इस रायबरेली में जो है आपका, इसमें भी एडमिशन ले सकते हो jee advanced के रैंक के बेसिस पे। इसके अलावा जो लास्ट इंस्टीट्यूट है वो है Indian Institute of Petroleum and Energy, IIPE, Visakhapatnam, इसमें भी आप एडमिशन ले सकते हो jee advanced के रैंक के बेसिस पे। तो ये कुछ इंस्टीट्यूट थे IITs के अलावा जिसमें आप एडमिशन ले सकते हो एंड ये भी काफी प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, मीन्स आपको IITs इसको आप कंपेयर कर सकते हो, तो यहाँ पे भी आप एडमिशन ले सकते हो। तो अब हम सब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि ये जानना कि जो आप एग्जाम दे रहे हो उसका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन कौन से बच्चे उसमें अप्लाई कर सकते हैं एंड इस साल कौन कौन से नया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसमें जोड़ा गया, उस पर हम सब बात करने वाले हैं। तो ये काफ़ी डिटेल होने वाला है, तो पूरा ध्यान से देखिएगा। पहला जो है वो है परफॉर्मेंस इन jee mains. जैसा कि आप जानते हैं jee advanced एग्जाम में एलिजिबल होने के लिए आपको पहले jee mains का कट ऑफ क्लियर करना पड़ता है। मीन्स आपको पहले jee mains का एग्जाम देना होगा एंड जो उसका कट ऑफ निकलता है उसको आप अगर क्लियर कीजिएगा तभी आप jee advanced के लिए एलिजिबल हो पाइएगा। तो पहले आपको कट ऑफ क्लियर करना होगा। इसके अलावा हर साल jee mains में 10 से 11 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं एंड उसमें जो टॉप 2.5 लाख बच्चे होते हैं वही एलिजिबल हो पाते हैं jee advanced के लिए। तो मीन्स आपको टॉप 2.5 लाख बच्चों में होना पड़ेगा jee advanced एग्जाम देने के लिए। तो ये तो पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था कि आपको कट ऑफ क्लियर करना है jee mains का, तभी आप एग्जाम ये दे पाओगे। इसके अलावा बात कर लेते हैं हम सब एज लिमिट का कि किस एज के बच्चे इस एग्जाम को दे सकते हैं। तो फॉर जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए जो डेट ऑफ बर्थ रखा गया है वो 1 अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे के बाद का होना चाहिए। मान लीजिए आप 1 अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे को हुए हो या उसके बाद में आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जन्म हुआ है, तब अभी आप एग्जाम के लिए एलिजिबल हो। इसके अलावा बात करें एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए तो उनको यहाँ पे 5 ईयर का रिलैक्सेशन मिलता है। मीन्स जो एससी और एसटी कास्ट से जो बच्चे बिलोंग करते हैं उनका जो डेट ऑफ बर्थ माना जाएगा वो 1 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे के बाद का अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है देन आप यहाँ पे एलिजिबल हो। तो आपको एज लिमिट में खास यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। उसके बाद बात कर लेते हैं हम सब नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स पे। बच्चों को बहुत ज़्यादा डाउट रहता है, कुछ बच्चों को लगता है कि jee advanced हम 3 बार दे सकते हैं, कुछ को लगता है हम एक ही बार दे सकते हैं, कुछ को लगता है 2 बार दे सकते हैं। तो मैं डाउट आपका भी क्लियर करता हूँ। तो यहाँ पे लिखा गया है a candidate can attempt JEE Advanced maximum of 2 times in 2 consecutive years. Means आप 2 कंसेक्यूटिव ईयर्स में मात्र मैक्स टू मैक्स आप jee advanced 2 ही अटेम्प्ट दे सकते हो। एंड ये जो मैं डिटेल्स आपको बता रहा हूँ ये सारे मैंने ऑफिशियल ब्रोशर से लिए हुए हैं जो कि रिलीज किया गया है jee advanced 2022 द्वारा। तो यहाँ पे कोई भी आपको मैं फेक न्यूज़ नहीं बता रहा हूँ। इसके बाद हम सब बात कर लेते हैं दूसरा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ये है appearance in class twelfth. A candidate should have appeared for the class twelfth और equivalent examination for the first time in either 2021 और 2022 with the subject physics, chemistry, mathematics.
ऐसे बच्चे जो कि साइंस स्ट्रीम से पास हुए हैं 2021 या 2022 में, वैसे बच्चे एलिजिबल होंगे jee advanced के लिए। एंड इसके अलावा candidate who had appeared in class twelfth examination for the first time in 2020 और earlier are not eligible to appear in JEE Advanced 2022। और यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है ऐसे बच्चे जो 2020 में पास किए अपना ट्वेल्थ या उससे पहले पास किए वैसे बच्चे यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। बट यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन दी गई है कोविड के कारण, जो कि आपको बताना बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। वही मैं बता रहा था कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप ध्यान से सुनिएगा क्या है। तो यहाँ पे लिखा गया है रिलैक्सेशन इन क्राइटेरिया, क्या आपको रिलैक्सेशन दी गई है उसको मैं आपको समझाता हूँ। One time measure for those who first appeared in class twelfth और equivalent examination in 2020 और 2021 and successfully registered for JEE Advanced 2021 but didn't appear. ऐसे बच्चे जिन्होंने अपना ट्वेल्थ 2020 या 2021 में पास किया है एंड उन्होंने jee advanced का फॉर्म भरा, मीन्स आपने अगर jee mains क्लियर कर लिया एंड उसका कट ऑफ भी आपने क्लियर कर लिया एंड जो 2021 में jee advanced होने वाला था उसका आपने फॉर्म भी भरा बट आप एग्जाम देने नहीं गए किसी कारणवश, तो वैसे बच्चे एलिजिबल हो सकते हैं इस बार, उनको jee advanced 2022 देने का मौका मिलेगा। डायरेक्ट आप जाके वहाँ पे jee advanced 2022 एग्जाम आप दे सकते हैं। तो वैसे बच्चों के लिए यहाँ पे रिलैक्सेशन दी गई है, उनको कोई भी फिर से jee mains नहीं देना है। बट यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है ऐसे बच्चे जो jee advanced देने नहीं गए होंगे 2021 में, फॉर्म भर दिए होंगे सक्सेसफुली, अपना फी भी रजिस्टर्ड वहाँ पे फी पेमेंट भी कर दिए होंगे, रजिस्टर्ड भी हो गए होंगे, तो वैसे बच्चे यहाँ पे एग्जाम दे सकते हैं। इसके अलावा one time measure for those who first appeared in class twelfth in 2020, यहाँ पे ऐसे बच्चों को भी रिलैक्सेशन दी गई है। ऐसे बच्चे जो ट्वेल्थ पास किए थे 2020 में, उसके लिए भी यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन है, वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि ऐसे बच्चे जो 2020 या 2020 से पहले पास हुए हैं वैसे बच्चे एग्जाम नहीं दे सकते, बट इस साल आपको कुछ रिलैक्सेशन दी गई है। ऐसे बच्चे जो 2020 में भी ट्वेल्थ पास किए हैं वो एग्जाम दे सकते हैं, बट उनको दो क्राइटेरिया है जो फुलफिल करना होगा, उसके बाद ही वो एग्जाम दे सकते हैं। तो जो पहला क्राइटेरिया वो ये है, the candidate should have appeared only once for JEE Advanced either in the year 2020 और 2021 और have not appeared in any paper in both JEE Advanced 2020 और jee advanced 2021। ऐसे बच्चे जिन्होंने 2020 में ट्वेल्थ पास किया एंड इन्होंने 2020 में भी jee advanced नहीं दिया या 2021 में भी jee advanced नहीं दिया, मीन्स आपने दोनों कंसेक्यूटिव ईयर्स में jee advanced दिया ही नहीं। इसके अलावा आप मान लीजिए 21 में एक बार jee advanced दिया और 20 में नहीं दिया, या मान लीजिए आपने 20 में दिया और 21 में नहीं दिया, मीन्स दोनों साल में से किसी एक साल में ही आपने अगर jee advanced दिया है तो आप एलिजिबल हो सकते हैं। बट आपको साथ ही साथ दूसरा क्राइटेरिया वो भी फुलफिल करना होगा, वो भी हम सब देख लेते हैं क्या है। These candidates should appear in JEE Mains 2022 and meet the cutoff score of the two, 2.5 lakh successful candidates including all categories for qualifying in JEE Advanced 2022 in their respective category. इसके साथ ही साथ मान लीजिए आपने 2020 में दिया हो या 2021 में किसी भी साल में एक बार दिया हो या दिया ही नहीं हो आपने दोनों साल में, तो आप एलिजिबल हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ जो दूसरा क्राइटेरिया वो ये था कि आपको फिर से jee mains 2022 में आपको एलिजिबल होने का मौका मिलेगा। आपको पहले jee mains 2022 में पार्टिसिपेट करना होगा एंड टॉप 2.5 लाख बच्चों में आपका आना पड़ेगा, तो ही आप यहाँ पे एलिजिबल हो सकते हैं jee advanced 2022 में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थे जो बच्चों को जानना चाहिए था, तो मैंने यहाँ पे डिटेल में समझा दिया। फिर अगर आपके मन में कोई भी डाउट है देन मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड यहाँ तक अगर आपको वीडियो नॉलेजेबल लग रही हो, कुछ आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही हो, देन प्लीज वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम सब बात कर लेते हैं registration fee for JEE Advanced. Means जब आप jee advanced का फॉर्म भरिएगा देन वहाँ पे कितना रजिस्ट्रेशन फी लगता है उस पर अब हम सब बात कर लेते हैं। बात करते हैं हम सब पहले इंडियन नेशनल के लिए, मीन्स जो इंडियन कैंडिडेट्स जो अप्लाई करेंगे jee advanced के लिए उनका कितना फी लगता है कैटेगरी वाइज, मैं आपको समझा देता हूँ।
पहला female candidates all categories, means जिस भी कैटेगरीज के जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं, मान लीजिए आप जनरल से हैं, ई डब्ल्यू एस सी हैं, ओ बी सी से हैं, एस सी और एस टी, किसी भी कैटेगरीज की फीमेल कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए चौदह सौ रुपये इनका रजिस्ट्रेशन फी है jee advanced का। मीन्स आपका फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ लगेगा यहाँ पे jee advanced के रजिस्ट्रेशन फी के तौर पे। इसके अलावा मान लीजिए आप S C, S T and P W D candidates हैं तो भी आपका यहाँ पे फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ ही लगेगा jee advanced के रजिस्ट्रेशन फी के लिए। इसके अलावा जितनी भी कैटेगरीज बच जाती हैं, जैसे कि आपका जनरल हो गया, जनरल ई डब्ल्यू एस हो गया एंड ओ बी सी, जो तीन कैटेगरीज बच जाती हैं उनके लिए ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ आपका रजिस्ट्रेशन फी लगेगा jee advanced के लिए। मीन्स उसे दुगना पैसा लगेगा, आपका अट्ठाईस सौ रुपये लगेगा jee advanced का रजिस्ट्रेशन फी। तो अब हम सब बात कर लेते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, documents required for registration. Means आप जब jee advanced का फॉर्म भरने जाइएगा, जब रजिस्ट्रेशन करने जाइएगा, then आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स का रिक्वायरमेंट होगा, कौन कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स है जो आपको पहले से बनवा के रख लेना चाहिए, उस पर अब हम सब बात कर लेते हैं। तो जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वो ये हैं, क्लास टेंथ सर्टिफिकेट, जो कि आपका डेट ऑफ बर्थ वेरिफिकेशन के लिए वहाँ पे लिया जाएगा और वो आप वहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं। इसके अलावा दूसरा जो डॉक्यूमेंट है वो ये है, क्लास ट्वेल्थ का आपका वहाँ पे सर्टिफिकेट लगेगा, मार्कशीट लगेगा। तो ये दो डॉक्यूमेंट्स थे। इसके अलावा कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स आपके लग सकते हैं वहाँ पे, जैसे पासपोर्ट साइज फोटो हो गया, सिग्नेचर हो गया, इसके अलावा पैन कार्ड, आधार कार्ड, जो आपके फोटो आइडेंटिटी कार्ड है वो आपके लग सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरा हमारा डॉक्यूमेंट जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, category certificate. Category certificate वैसे बच्चों के लिए रहता है जो कि रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि जनरल ई डब्ल्यू एस हो गए, एस सी वाले हो गए, एस टी हो गए, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो गए, वैसे बच्चों को कैटेगरी सर्टिफिकेट का जरूरत पड़ता है रिजर्वेशन लेने के लिए। तो उस पर हम सब बात कर लेते हैं क्या क्या क्राइटेरिया मैं आपको बताऊंगा, कैटेगरी वाइज बताऊंगा कि जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए क्या क्राइटेरिया है, इसके अलावा ओबीसी के लिए क्या क्राइटेरिया है, तो उस पर हम सब बात कर लेते हैं। तो बात करें जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए, तो जनरल ई डब्ल्यू एस का जो सर्टिफिकेट है वो आपका एक अप्रैल दो हज़ार बाईस के बाद का होना चाहिए, तभी वो वैलिड माना जाएगा वहाँ पे। एंड मान लीजिए अगर आप किसी कारणवश सबमिट करने में फेल हो जाते हैं, then आप वहाँ पर डिक्लेरेशन फॉर्म भर सकते हैं, बट काउंसलिंग के समय आपको वहाँ पे सर्टिफिकेट जमा करना ही पड़ेगा। तो आप पहले से ही बनवा के रख लें, क्योंकि यहाँ पे वीडियो में आपको अभी बता दे रहा हूँ, तो आप एक अप्रैल दो हज़ार बाईस के बाद का ही आपका वहाँ पे लगेगा। इसके अलावा बात करें ओबीसी एनसीएल वाले कैंडिडेट के लिए, तो यहाँ पे आपका ओबीसी का जो सर्टिफिकेट बनता है वो आपका एक अप्रैल दो हज़ार बाईस के बाद का ही वैलिड माना जाएगा, तो आप भी पहले से ही बनवा के इसको रख लें। एंड अगर मान लीजिए आप फॉर्म के समय रजिस्ट्रेशन करने सबमिट करने में फेल हो जाते हैं, then आप वहाँ पर डिक्लेरेशन फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद बात करें शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए, तो यहाँ पे कुछ उनका टाइम का लिमिट नहीं रहता कि एक साल पहले या दो साल पहले का होना चाहिए, आप अपना पहले का भी यूज़ कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आप अपने अभी जो अपडेटेड जो गाइडलाइंस हैं गवर्नमेंट द्वारा आप वो देख सकते हैं, उसके बेसिस पे आप भी अपना बनवा लें। अब हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन पेपर का, कि jee advanced का जो एग्जाम होने वाला है उसके क्या क्वेश्चन पेपर है, क्या क्वेश्चन पैटर्न रहता है, उस पर हम सब बात कर लेते हैं। पहला ये JEE Advanced 2022 will consist of two question papers, paper one and paper two of three hours duration each. जो jee advanced का पेपर होता है वो दो पेपर में कंसिस्ट रहता है, पहला पेपर वन एंड पेपर टू। ये दोनों पेपर आपके तीन तीन घंटे के पेपर रहते हैं, मीन्स आपका छः घंटे का टोटल यहाँ पे एग्जाम होता है। Appearing for both the papers is compulsory, दोनों पेपर देना आपको बिल्कुल कंपलसरी है, ऐसा नहीं है आप पेपर वन देंगे या पेपर टू छोड़ देंगे या पेपर टू दिया आपने पेपर वन छोड़ दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, आपको दोनों पेपर में बैठना कंपलसरी है।
इसके अलावा each question paper will consist of 3 separate sections, physics, chemistry, maths. यहाँ पे आपका 3 डिफरेंट सेक्शंस में एग्जाम लिया जाएगा, पहला फिजिक्स, दूसरा केमिस्ट्री एंड थर्ड मैथमेटिक्स। इसके अलावा यहाँ पे आपको नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगा कुछ क्वेश्चंस पे, जो कि आप एग्जाम देने जाइएगा देन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे गाइडलाइंस आती हैं, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा किस किस क्वेश्चन पे आपको नेगेटिव मार्किंग वहाँ पे मिलेगा। इसके अलावा the question paper will be in both English and Hindi languages. यहाँ पे जो आपका एग्जाम होने वाला है बोथ इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगा। मीन्स ऐसे बच्चे जो कि हिंदी मीडियम से, तो आपको वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि वहाँ पे आपको क्वेश्चन जो है हिंदी में भी अवेलेबल कराया जाएगा। अब हम सब बात कर लेते हैं मोड ऑफ एग्जामिनेशन का। मीन्स जो jee advanced होने वाला आपका 2022 में, उसका क्या मोड ऑफ एग्जामिनेशन है, उस पर अब हम सब बात कर लेते हैं। The jee advanced 2022 examination will be conducted only in the computer based test. Means आपका jee advanced का एग्जाम है, ये आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, सीबीटी टेस्ट है, मीन्स आपका ये ऑनलाइन एग्जाम होगा। आपको सेंटर पे विजिट करना होगा एंड आपका वहाँ पे ऑनलाइन एग्जाम लिया जाएगा। बात अगर आपका jee advanced का ड्यूरेशन का, देन 3 ईयर का ये ड्यूरेशन होता है आपका। एंड जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स होते हैं उनको 1 आवर एक्स्ट्रा दिया जाता है बाकी अदर कैंडिडेट्स से। तो मीन्स जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए जो ड्यूरेशन है 4 आवर का रहता है एंड बाकी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए 3 आवर्स का ये ड्यूरेशन रहता है। अब हम सब बात कर लेते हैं 75% के क्राइटेरिया के ऊपर। बहुत सारे बच्चों को डाउट है कि इस साल 75% का क्राइटेरिया रहेगा या नहीं रहेगा, उस पर हम सब बात कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने अपने थंबनेल पर लिखा हुआ था कि 75% क्राइटेरिया रिमूव, तो मैंने ऐसा नहीं बस क्लिक करने के लिए आपको रखा हुआ था कि बच्चे आएंगे क्लिक करेंगे देखने के लिए और मैं यहाँ पे कुछ नहीं बताऊंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे मैं जितने भी आपको डिटेल बता रहा हूँ ऑफिशियल मैंने ब्राउजर से लिए हुए हैं, तो सारे डिटेल सच होने वाले हैं बिल्कुल। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने अपने थंबनेल पर लिखा है 75% क्राइटेरिया रिमूव, तो बिल्कुल रिमूव हो चुका है। बताता हूँ मैं कैसे। यहाँ पे जब आप ब्राउजर में आइएगा एडमिशन के एडमिशन के क्राइटेरिया में, तो यहाँ पे लिखा गया है परफॉर्मेंस इन क्लास ट्वेल्थ और इक्विवेलेंट बोर्ड एग्जामिनेशन। यहाँ पे लिखा हुआ है कि क्लास ट्वेल्थ में आपका कैसा परफॉर्मेंस होना चाहिए तभी आप एलिजिबल हो पाइएगा jee advanced के लिए। वहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखिए, candidates must pass class twelfth और equivalent exam with the following subjects physics, chemistry, maths and language. यहाँ पे लिखा गया है कि ऐसे कैंडिडेट्स को बस ट्वेल्थ पास होना चाहिए पीसीएम से, मीन्स साइंस स्ट्रीम से, बस वहाँ पे पास होना चाहिए। अगर आप पहले का ब्राउजर देखते हैं जाके 18 का या 19 का, क्योंकि 20-21 में तो आपका कोविड के कारण 75% का क्राइटेरिया रिमूव हो चुका था। अगर आप उससे पहले का जाके ब्राउजर देखते हैं देन वहां पे लिखा रहता है candidates must 75% criteria mean 75% होना चाहिए इन क्लास ट्वेल्थ। बट यहाँ पे लिखा गया है कैंडिडेट्स मस्ट पास, मीन्स आपका ट्वेल्थ में बस पासिंग मार्क्स होना चाहिए तो आप एग्जाम दे सकते हो। तो इतना आप कंफर्म होकर चलो कि 75% का जो क्राइटेरिया है वो रिमूव हो चुका है। बस मैं ऐसे ही आपको नहीं बता रहा हूँ। एंड अगर आपको विश्वास नहीं है देन आप पिछले साल का ब्राउजर देख सकते हैं, जो 18 का या 19 का ब्राउजर आप देख सकते हैं, उसमें साफ साफ लिखा गया कि 75% क्राइटेरिया, 75% आपका ट्वेल्थ में होना चाहिए। बट यहाँ पे जो लिखा गया वो लिखा गया candidate must pass in class twelfth, means आपको बस पासिंग मार्क्स आना चाहिए। अब हम सब बात कर लेते हैं सिलेबस एंड सर्टिफिकेट फॉर्मेट्स का। यहाँ पे बहुत सारे मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स भी बताए कि एससी का हो गया, कैटेगरी सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा आपको। तो बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि क्या उसका फॉर्मेट होता है, कहाँ पे हम जाके उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। जो jee advanced का जो ऑफिशियल ब्राउजर है, सारे सर्टिफिकेट का फॉर्मेट्स उसमें दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर बनवा सकते हैं उसको। एंड जितने भी एंड अगर आप जानना चाहते हैं कि jee advanced में physics, chemistry, math का सेक्शन वाइज क्या क्या सिलेबस है, कौन कौन से चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपका दोनों डाउट जो खत्म हो सकता है। ये जो ऑफिशियल ब्राउजर है मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं। वहां पर आपको सारे सर्टिफिकेट के फॉर्मेट्स मिल जाएंगे, सारे सिलेबस की जानकारी आपको मिल जाएगी एंड और भी बहुत सारे डिटेल्स वहाँ पर मैं शेयर करते रहता हूँ, तो आप जरूर उस चैनल को ज्वाइन कर लें। एंड यहाँ पर मैंने डिटेल में jee advanced से रिलेटेड सारे डाउट को मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया है, बहुत ही डिटेल में मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है। एंड मुझे नहीं लगता यूट्यूब पे अभी तक इतनी डिटेल किसी ने बनाई है jee advanced 2022 के ऊपर। तो अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड हमारे चैनल पर ऐसी बहुत सी डिटेल वीडियो आती रहती है, तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.